आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीन्यूस के एप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें कोरोना वाइरस से ग्रस्त जिन लोगों की मृत्ति हुई है उनमें हिर्दय रोगियों और हाइपर टेंशन के रोगियों के लावा डियाबिटीस के रोगी सबसे ज़्यादा है यह हाल चीन, अमेरिका, इटली से लेकर भारत तक सभी जगा एक जैसा है एक अध्यन के मुताबिक भी जिन लोगों को डियाबिटीस की समस्या है उनको कोरोना वाइरस के कारण उनके जीवन को सबसे ज़्यादा खत्रा है विमार भी कर रहा है और ज्यादा मिर्ति दर का भी कारण बना है दूसरी बात यह कि जो भी कोविट के पेशेंट है भले ही वह हाट के हो या नॉर्मल पेशेंट्स हो उनको क्या करना है कि एक तो अपने जो डॉक्टर है जिनसे भी आपको कोविट का ट्रीटमेंट चला व इसे बीमारी का संक्रमन या तनाव का हमला होता है तो उसे बचाव के लिए हमारे श्रीक का प्रतिरक्षा तंत्र यानी इम्मूनीटी सिस्टम अपना काम करना शुरुग कर देता है प्रक्रिया में हमारे शरीर में ग्लूकोज या शुगर इस्तर बढ़ जाता है सकती है उसके साथ साथ उसको कंट्रोल किया जा सकता है तो शुगर कोविट की ट्रीटमेंट के पास हर मरीज की भड़ी रही है क्योंकि वह हम स्टिरोइड इंजेक्शन दे रहे हैं तो उसी से ना घब रहे हैं और बाकी अपना ध्यान रखें साप सफाई रखें और मास्क प पर्याप्त मात्रा में इंसूलिन बनाता है इस तरह ग्लूकोस का इस्तर ठीक रहता है इससे उनका प्रतिरक्षतन उस बीमारी से शरीर को बचा लेता है लेकिन डाबिटीज के रोग्यों का शरीर खुद बखुद पर्याप्त इंसूलिन नहीं बना सकता ऐसे में लोगों क शरीर में इम्मिनिटी सिस्टम के काम करने में बादा उत्पन्द हो जाती है इसका मतलब है कि उसकी रोक प्रतिरोजक्षमता कम हो जाती है नतीजन चोटी मोटी बीमारियां भी इन्हें परिशान कर देती है सी नियूस के लिए लक्षमी राज सेंग की रिपोर्ट